जय माता दी मित्रों, आज है नवरात्रि का नवम दिवस, अर्थात maa siddhidatri के पूजन का दिवस। आज ही के दिन नवरात्रि में किए जाने वाले पूजन या मनोकामना सिद्ध होने का दिवस है, अर्थात आपकी भक्ति आज maa siddhidatri के आशीर्वाद से पूर्ण होती है। या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। मित्रों, आइए आज नवम नवरात्रि के नवम दिवस के उपलक्ष्य में मैं maa siddhidatri के बारे में बताऊंगा तथा मैं यह भी बताऊंगा कि इसकी पूजा कैसे की जानी चाहिए और मां को क्या भोग लगाया जाना चाहिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं, ब्रह्मांड की शुरुआत में भगवान रुद्र ने सृष्टि के लिए आदि पराशक्ति की पूजा की थी और ऐसा माना जाता है कि देवी आदि पराशक्ति का कोई रूप नहीं था। शक्ति की सर्वोच्च देवी आदि पराशक्ति भगवान शिव के बाएं आधे भाग से siddhidatri के रूप में प्रकट हुई और यही mata siddhidatri devi के रूप में प्रसिद्ध हुई। इसी siddhidatri devi की पूजा नवरात्रि के नवम दिवस में की जाती है। अब मैं मित्रों आपको बताऊंगा कि mata siddhidatri किस ग्रह की अधिष्ठाता देवी है। तो मित्रों, mata siddhidatri केतु ग्रह की अधिष्ठाता देवी है, अर्थात केतु ग्रह को दिशा और ऊर्जा प्रदान करती है, इसलिए यह ग्रह उसी से शासित है। आज के दिन माता का पूजा अर्चन करने वाले लोगों के केतु सुधरता है। अब मैं माता का स्वरूप का वर्णन करता हूं। mata siddhidatri का कैसा स्वरूप है? जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, devi siddhidatri कमल पर बैठती है और शेरों पर सवार करती है। उसके चार हाथ हैं, उनके एक दाहिने हाथ में गदा, दूसरे दाहिने हाथ में चक्र और दूसरे हाथ में कमल का फूल तथा दूसरे बाएं हाथ में शंख है।
यह याद रखिएगा दोस्तों कि mata siddhidatri अपने भक्तों को सभी प्रकार की सिद्धियों देने का अधिकारी है और उसे सर्वश्रेष्ठ बनाती है। अर्थात जो फाइनल रिजल्ट है या मनोकामना जो पूर्ण करती है, आज के दिन नवरात्रि में किए जाने वाली सिद्धियां आज के दिन पूर्ण होती है, या किसी भी मनोकामना से किया जाने वाला पूजन आज के दिन सिद्ध होता है। अर्थात आदमी संतुष्ट होकर अपने जीवन पथ की ओर आगे बढ़ता है। यहाँ तक कि दोस्तों भगवान शिव ने devi siddhidatri की कृपा से ही सभी सिद्धियां प्राप्त की है। ये ना केवल मनुष्यों बल्कि देव, गंधर्व, असुर, यक्ष और सिद्धों द्वारा भी पूजी जाती है। mata siddhidatri भगवान शिव के बाएं आधे भाग से प्रकट हुई है, अर्थात भगवान शिव को तभी से अर्ध नारेश्वर की उपाधि प्राप्त हुई है। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि ये माता जो siddhidatri devi है वे किस औषधि पर अपना अधिकार रखती है। तो नव दुर्गा का नवम रूप ही siddhidatri है, जिसे नारायणी या सतावरी भी कहा जाता है। यह दोस्तों आप सभी जानते हैं, सतावरी एक औषधि है जो कि बुद्धि, बल एवं वीर को पुष्ट करती है। यह रक्त विकार एवं वात पित्त शोध नाश तथा हृदय को बल देने वाली औषधि है। siddhidatri का जो मनुष्य नियम पूर्वक सेवन करता है या उसकी पूजा करता है, उसके सभी कष्ट स्वयं ही दूर हो जाते हैं। इससे पीड़ित व्यक्ति को siddhidatri devi की आराधना अवश्य करनी चाहिए और अपने जीवन को पूर्ण बनाना चाहिए। mata siddhidatri सभी सिद्धियों को प्रदान करने वाली देवी है। अब मैं मित्रों आपको बताता हूं कि आज के दिन माता को किस फूल से पूजा की जानी चाहिए। तो रात की रानी एक फूल होता है, रात की रानी फूल से माता का पूजन किया जाना चाहिए तथा mata siddhidatri का प्रिय रंग हरा है तथा उनका प्रिय भोजन आंवला है। किंतु आज के दिन भोग के रूप में भक्तों को तिल या तिल से बने हुए किसी भी वस्तु का भोग अवश्य लगाना चाहिए, जिससे भक्त अकाल मृत्यु से छुटकारा पाकर निर्भय हो जाता है।
तो इस प्रकार से मित्रों, मैंने नवरात्रि के प्रथम दिवस से लेकर नवम दिवस तक जितनी भी देवियां होती है उनके पूजन की विधि मैंने बताई। उम्मीद करता हूं कि आपको यह जानकारी, यह वीडियो पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर देवें, लाइक कर देवें। मैं इसी प्रकार से उपयोगी जानकारी और खासकर से ग्रहों से संबंध में जानकारी अपने चैनल में देता रहूंगा। माता रानी आप सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करे। जय माता दी।